Hello friends, welcome to on my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि घर पर ही अपना आधार कार्ड कैसे डाउनलोड करें। आधार कार्ड एक इंपॉर्टेंट वर्चुअल आईडी होती है जो अगर कट जाए, फट जाए या खो जाए तो उसे हम घर पर डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा कर यूज़ कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में हम देखेंगे कि step by step Aadhaar card कैसे डाउनलोड करते हैं। सबसे पहले अपने फ़ोन में किसी भी ब्राउज़र में आधार कार्ड की official website U I D A I dot G O V dot in को ओपन कर लेते हैं और इस वेबसाइट का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो इसे हम जैसे ही ओपन करते हैं तो जैसे ही हम वेबसाइट ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने खुलकर आ जाता है और यहाँ पर ऑप्शन है कि download electronic copy of your Aadhaar. Aadhaar number के थ्रू हम डाउनलोड करना चाहते हैं, इनरोलमेंट आईडी के थ्रू या वर्चुअल आईडी के थ्रू। तो किसी भी एक ऑप्शन को हम चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आधार नंबर के थ्रू डाउनलोड करके दिखाता हूँ। अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ फिल करने के बाद उसके बाद नीचे आइए तो इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आता है कि I want a masked Aadhaar. तो मास्क्ड आधार अगर आपको चाहिए तो इस पर क्लिक करिए। मास्क्ड आधार वो होता है कि उसमें आधार कार्ड में आपका पूरा बारह डिजिट का आधार नंबर नहीं होता, उसमें सिर्फ लास्ट के चार डिजिट होते हैं। फिर कैप्चा यहाँ फिल कर दीजिए। बॉक्स में दिया गया कैप्चा डालने के बाद हम यहाँ सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं। तो इस तरह से एक ओटीपी हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर सेंड कर दी जाएगी। उस ओटीपी को हम यहाँ पर डालकर एंटर कर लेते हैं। ओटीपी को एंटर करने के बाद यहाँ पर एक सर्वे फॉलो करना पड़ता है हमें। इसमें कुछ क्वेश्चन पूछता है, उन क्वेश्चंस का हमें जवाब देना होता है। जैसे कि क्या आपने आपने आधार के लिए इनरोल कब किया था? थ्री मंथ पहले। नेक्स्ट कि क्या आपने जो इनरोलमेंट स्लिप होती है वो बाई पोस्ट रिसीव कर ली थी? यस। नेक्स्ट कि क्या आप जानते हैं कि आप अपना आधार में एड्रेस है जो वो ऑनलाइन अपडेट करा सकते हैं? यस। नेक्स्ट कि आपने कभी अपना एड्रेस कराया है update? No. How was your overall experience, कि आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा है अपडेट कराने में? तो हमने कभी ट्राई नहीं किया है तो have not tried it yet पे कर देंगे। Next, do you know that now you can order a preprint of Aadhaar letter online on U I D A I website by paying rupees fifty, कि क्या आप जानते हैं कि आप रीप्रिंट करा सकते हैं अपने आधार कार्ड को U I D A I की ऑफिशियल वेबसाइट से फिफ्टी रुपीज़ का अमाउंट पे करके? तो यस। नेक्स्ट, आपको आधार रीप्रिंट सर्विस के बारे में पता कहाँ से चला? यू आई डी ए आई की वेबसाइट से। Next, how was your overall experience when using the Aadhaar reprint service, तो हमने ये कभी ट्राई नहीं किया है तो हैव नॉट ट्राइड येट पे कर देंगे। और नेक्स्ट फिर वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे।
वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक करते ही इस तरह से ये फाइल हमारे सामने खुलकर आ जाएगी। और हाँ, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि हमने सर्वे में क्वेश्चंस का आंसर क्या दिया है। क्वेश्चंस का आंसर कुछ भी दे सकते हैं। तो जैसे कि हमें देख रहे हैं कि हमारे सामने ये फाइल खुल चुकी है, बट ये एक लॉक्ड फाइल है और इसमें पासवर्ड मांग रहा है। तो अब इसमें पासवर्ड क्या होगा? तो पासवर्ड हमारे नाम के स्टार्टिंग के चार अल्फ़ाबेट होंगे और हमारा बर्थ ईयर होगा। जैसे मेरा नाम गौरव है तो मेरा स्टार्टिंग के चार alphabet G O you are होंगे और हाँ कैपिटल लेटर में, और उसके बाद मेरा बर्थ ईयर जैसे 1996। तो ये डालकर हम ओपन कर लेते हैं। पासवर्ड डालकर ओपन कर लेंगे। तो इस तरह से ये फाइल हमारे सामने खुलकर आ जाएगी। ये मेरा आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है। तो इस तरह से आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और उसको जहाँ भी यूज़ करना है वहाँ यूज़ कर सकते हैं। हम इस आधार कार्ड को शेयर भी कर सकते हैं या सेंड फाइल पे ऑप्शन पर क्लिक करके। अब क्योंकि एक लॉक्ड फाइल है तो इस लॉक्ड फाइल को पासवर्ड तोड़ने के लिए हम क्या करेंगे, अपने ब्राउज़र में online to P D F dot com open कर लेंगे और इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर सेलेक्ट फाइल पर क्लिक करेंगे और उस फाइल को चूज़ कर लेंगे। फाइल चूज़ करने के बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो आपका पासवर्ड है वो डाल देंगे। पासवर्ड को डालने के बाद यहाँ पर कन्वर्ट टू ये ऑप्शन आ जाएंगे कि आपको किस तरह की फ़ाइल में चेंज करना है, कि पीडीएफ फाइल में चेंज करना है या जेपीजी फाइल में चेंज करना है। तो पीडीएफ पे यहाँ क्लिक कर देते हैं और कन्वर्ट पे ऑप्शन क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हमारी जो फाइल है वो कन्वर्ट हो जाएगी और ये अनलॉक्ड हो जाएगी फ़ाइल। तो अब लास्ट में मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अगर अब कभी आपका आधार कार्ड इन केस खो जाता है तो आपको उसकी तुरंत कंप्लेन करानी चाहिए, क्योंकि कभी आपके आधार कार्ड का मिसयूज भी हो सकता है। तो अगर मेरे द्वारा इस वीडियो में प्रोवाइड की गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। थैंक्स।